हेलो फ्रेंड्स, मेरे इस palmistry and astrology video channel पे आपका स्वागत है। तो आज हम एनालिसिस करेंगे सैंड का और चेक करेंगे इसमें क्या-क्या नई चीज़ें हमें सीखने के लिए मिलती हैं। तो एज यूजुअल शुरू करूंगा फिंगर्स के एनालिसिस से, उसके बाद चेक करेंगे फिंगर्स की सेटिंग को एंड माउंट्स को, और सबसे लास्ट में हम चेक करेंगे लाइंस को। इस तरह से पूरे हैंड का जो एनालिसिस है हम कंप्लीट करेंगे। तो चलिए मैं शुरू करने जा रहा हूं, साथ साथ ड्रॉ करता जाऊंगा आपके लिए ताकि आपको समझने में कोई दिक्कत ना हो। अपने हाथ की वीडियो बनवाने के लिए या फिर फ़ोन कंसल्टेशन लेने के लिए आप स्क्रीन पर दिखाए गए मेरे व्हाट्सएप नंबर के ज़रिए संपर्क कर सकते हैं। अब आप पा सकते हैं अपनी कुंडली, वो भी पाँच साल की भविष्यवाणी के साथ सिर्फ नाइन्टी नाइन रुपीज़ में, या कुंडली पाने के लिए आप ज्योतिषा डॉट कॉम पर जा सकते हैं। इस वीडियो, इस वेबसाइट का लिंक वीडियो की डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं इनकी हथेली काफ़ी थिक नज़र आ रही है, साथ ही साथ फिंगर्स भी यहाँ पर काफ़ी अच्छी थिकनेस में नज़र आ रही हैं, जो इंडिकेट करती हैं एक हार्डवर्किंग टाइप की नेचर को। और साथ ही साथ अगर देखा जाए इनकी सभी फिंगर्स के ऊपर आपको कुछ बारीक सीधी खड़ी रेखाएं, कुछ इस तरह की रेखाएं नजर आएंगी। इस तरह की रेखाओं का सभी फिंगर्स के ऊपर मौजूद होना इंडिकेट करता है कि नेटिव मिलनसार स्वभाव का होगा। ऐसे व्यक्ति दूसरों के साथ बहुत अच्छे से तहजीब से पेश आने वाले होते हैं। अगर इनकी फिंगर्स की थिकनेस की बात की जाए तो आप यहाँ से देख सकते हैं काफ़ी थिक फिंगर्स जो बहुत अच्छी एनर्जी एंड स्टेमिना को इंडिकेट करती हैं। लंबाई की बात की जाए तो इनकी तर्जनी उंगली काफ़ी अच्छी लंबाई में है, काफ़ी अच्छी थिकनेस में नज़र आ रही है, जिस वजह से नेटिव की लीडरशिप क्वालिटीज़ काफ़ी अच्छी होती हैं। ऐसे व्यक्ति ज्ञानवान होते हैं, एक स्पिरिचुअल टाइप की, नॉलेजेबल टाइप की पर्सनैलिटी आपको ऐसे व्यक्ति की देखने को मिलेगी। इस फिंगर का अच्छी लेंथ में होना नेटिव को सोसाइटी में काफ़ी अच्छा मान सम्मान भी दिलवाता है। अगर हम इनकी शनि फिंगर की बात करें तो बिल्कुल स्ट्रेट और बहुत अच्छी लंबाई में इनकी शनि फिंगर यहाँ पर नजर आ रही है। शनि फिंगर का इस तरह की फॉर्मेशन में होना दर्शाता है कि नेटिव काफ़ी मेहनती नेचर का होगा। ऐसे नेटिव डिसिप्लिन्ड होते हैं, एक अनुशासन प्रिय और न्यायप्रिय टाइप की पर्सनैलिटी ऐसे व्यक्ति की आपको देखने को मिलेगी और अपनी इन्हीं खूबियों की वजह से जीवन में काफ़ी अच्छी तरक्की कर पाने में ऐसा नेटिव ज़रूर कामयाब हो जाता है। अगर हम इनकी सूर्य फिंगर की बात करें तो आप देख पाएंगे सूर्य फिंगर बहुत अच्छी लंबाई में है। इवन इस फिंगर की जो लंबाई है इनकी तर्जनी यानी गुरु फिंगर से ज़्यादा नज़र आ रही है। आप यहाँ पर देख सकते हैं।
या फिंगर लेंथ में इनकी इंडेक्स फिंगर से ज़्यादा लंबी है, जिस वजह से नेटिव काफ़ी क्रिएटिव नेचर का होता है। काफ़ी अच्छी आर्टिस्टिक क्वालिटीज़ ऐसे व्यक्ति के भीतर रहती हैं, लेकिन साथ ही साथ जिन लोगों की सूर्य फिंगर अधिक लंबाई में होती है, ऐसे व्यक्ति थोड़े रिस्क टेकर होते हैं, जीवन में रिस्क लेने से नहीं घबराते और कई बार तो अपनी धन की इन्वेस्टमेंट्स के मामले में भी ऐसे व्यक्ति जीवन में रिस्क ले बैठते हैं। कई बार अपने धन को ऐसी जगहों पर लगा देते हैं जहाँ पर लॉस के चांसेस हों, जैसे शेयर मार्केट है, क्रिप्टो करेंसीज हैं, म्यूचुअल फंड्स हैं, लॉटरी है, ऐसी चीज़ों की तरफ भी नेटिव का रुझान जीवन में देखने को मिल सकता है। ओवरऑल सूर्य फिंगर का अच्छी लंबाई में होना नेटिव को काफ़ी लाभ देता है। नेटिव के गवर्नमेंट जॉब के चांसेस बढ़ते हैं, गवर्नमेंट की तरफ से लाभ मिलते हैं और इस फिंगर का अच्छी लंबाई में होना नेटिव की क्रिएटिविटी और आर्टिस्टिक क्वालिटीज को तो बढ़ाता ही है, साथ ही साथ ऐसे व्यक्ति समाज में एक अच्छी पहचान बना पाने में भी ज़रूर कामयाब हो जाते हैं। अगर हम इनकी सबसे छोटी यानी मरकरी फिंगर की बात करें तो आप देख पाएंगे बहुत अच्छी लंबाई में है, लेकिन यह फिंगर थोड़ी सी लो सेट नजर आ रही है। आपको फिंगर्स के बिल्कुल नीचे एक लाइन ड्रॉ कर कर दिखाना चाहूंगा, कुछ इस तरह की यह रेखा आपको बनती हुई नजर आएगी, जिसमें आप देख सकते हैं यह फिंगर बाकी की उंगलियों के मुकाबले थोड़ा नीचे से शुरू होती हुई, जबकि इनकी सूर्य फिंगर, इनकी शनि फिंगर और गुरु फिंगर इनकी मरकरी फिंगर के मुकाबले काफ़ी हाई सेट हैं। और मरकरी फिंगर का लो सेट होना नेटिव को थोड़ी शाई टाइप की नेचर दे सकता है, थोड़ा हेजिटेशन भरा स्वभाव ऐसे व्यक्ति का आपको देखने को मिल सकता है। लेकिन मरकरी फिंगर की लंबाई का अच्छा होना पॉजिटिव होता है। ऐसे व्यक्ति के कम्युनिकेशन स्किल्स काफ़ी स्ट्रांग आपको देखने को मिलेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं और चेक करते हैं इनके सभी माउंट्स को, उसके बाद हम चेक करेंगे इनकी सभी रेखाओं को भी। अगर हम इनके गुरु पर्वत की बात करें तो यह जो माउंट है आपको काफ़ी उठा हुआ, काफ़ी उभरा हुआ नजर आएगा। गुरु पर्वत का उठा हुआ होना बहुत ही अच्छा माना जाता है। ऐसे व्यक्ति जिनका यह एरिया हथेली में उभरा हुआ होता है काफ़ी अच्छी नॉलेज गेन करते हैं। ऐसे व्यक्ति को अपनी आध्यात्मिकता आध्यात्मिकता की वजह से, अपने अच्छे स्वभाव की वजह से समाज में भी काफ़ी अच्छा मान सम्मान मिलता है। अगर हम इनके शनि पर्वत की बात करें तो यह जो माउंट है आपको दबता हुआ नजर आएगा और शनि माउंट का दबना जीवन में काफ़ी संघर्ष देता है। इन लोगों का शनि पर्वत दब रहा हो, ऐसे व्यक्ति को अपने करियर की शुरुआत में, अपने ट्वेंटीज़ की एज में अधिक मेहनत करनी पड़ती है, अपने कंफर्ट जोन से निकलकर भी ऐसे व्यक्ति को काम करना पड़ता है। लेकिन अच्छी बात क्या है, इनके हाथ में एक बहुत अच्छी और स्मूथ फेट लाइन है। भले ही यह रेखा थोड़ी आगे से शुरू हो रही है, लेकिन हाथ में मौजूद। आप यहाँ से देखेंगे एक रेखा आपको कुछ इस तरह से इनके शनि पर्वत तक पहुँचती हुई नजर आएगी। इवन यह रेखा आगे बढ़कर इस तरह से दो भागों में बट भी रही है। ऐसी रेखा अगर हाथ में मौजूद हो तो लगभग 35 और 36 की एज के बाद ऐसा व्यक्ति तरक्की पाने लगता है, जिनके हाथ में यह रेखा क्लियरली मौजूद होती है। ऐसे व्यक्ति जीवन में काफ़ी अच्छा धन कमाते हैं और लाइफ में हर तरह की कंफर्ट की चीज़ें प्राप्त करने में कामयाब हो जाते हैं। इस रेखा का शनि पर्वत के ऊपर मौजूद होना और यहाँ पर दो भागों में बटना काफ़ी पॉजिटिव होता है। ऐसे व्यक्ति की ओल्ड एज कंफर्टेबल रहती है। ऐसे व्यक्ति के पास ओल्ड एज में भी कहीं ना कहीं से धन आता रहता है। धन की कमी की वजह से ऐसे व्यक्ति को दिक्कत नहीं होती। अगर हम इनके सूर्य पर्वत की बात करें तो आप यहाँ पर देख पाएंगे सूर्य पर्वत का जो एरिया है हल्का सा दब रहा है, लंबी सूर्य रेखा का अभाव है, जिस वजह से नेटिव को जीवन में यश मिलने में कमी महसूस हो सकती है। ऐसा व्यक्ति दूसरों के लिए कितना भी काम कर ले, दूसरों की कितनी भी हेल्प कर ले, बदले में कोई एप्रिसिएशन, कोई रिवार्ड नहीं मिल पाता, जिसे हम यश की कमी कहते हैं। अदरवाइज इनकी सूर्य फिंगर लंबी है, सूर्य माउंट यहाँ पर बहुत ज़्यादा दबा हुआ नहीं है, जिस वजह से गवर्नमेंट की तरफ से नेटिव को जीवन में बहुत अच्छे लाभ मिलते हुए देखे जा सकते हैं। अगर मरकरी की बात करें तो हर हाथ में मरकरी लाइन मौजूद है और मरकरी माउंट भले ही थोड़ा सा लो सेट है, लेकिन काफ़ी उठा हुआ। हाथ में मरकरी लाइन का होना नेटिव के बिजनेस एक्यूमेन को स्ट्रॉन्ग करता है। ऐसा व्यक्ति अगर जॉब में चला जाए तो वहां पर अपने कम्युनिकेशन स्किल्स का अच्छा इस्तेमाल करता है और अगर जॉब के साथ साथ किसी तरह का कोई बिजनेस भी करना चाहे तो भी यह रेखा नेटिव को काफ़ी लाभ देती है। ऐसा व्यक्ति काफ़ी अच्छा धन बिजनेस के ज़रिए या साइड बिजनेस के ज़रिए भी कमा सकता है। अगर हम देखें इनके मरकरी माउंट को तो आपको यहाँ पर भी कुछ इस तरह की छोटी-छोटी रेखाएं नजर आएंगी। इस तरह की रेखाओं का यहाँ पर मौजूद होना इंडिकेट करता है कि नेटिव के भीतर काफ़ी अच्छी हीलिंग कैपेबिलिटीज रहेंगी। ऐसे व्यक्ति दूसरों की प्रॉब्लम्स को दूर करने वाले होते हैं। ऐसे व्यक्ति के भीतर इस तरह की क्षमता रहती है कि ऐसे व्यक्ति दूसरों को अपने शब्दों से, अपने कर्मों से, अपनी सलाह के जरिए, अपनी कंसल्टेशन के जरिए दूसरों की प्रॉब्लम्स को दूर करने में कैपेबल होते हैं। हाथ में काफ़ी अच्छा एम का चिन्ह इनके बन रहा है, आप देख सकते हैं।
जैसे यह इनकी हार्ट लाइन है, हार्ट लाइन आप देखेंगे काफ़ी स्मूथ है। यह इनकी भाग्य रेखा है जो बीच में आपको यहाँ पर नजर आएगी। यह इनकी माइंड की लाइन और यह इनकी जीवन रेखा। जब यह रेखाएँ आपस में मिलती हैं तो बहुत अच्छा एक एम का चिन्ह आपको यहाँ पर बनता हुआ नजर आएगा। जिन लोगों के हाथ पर इस तरह का एम का सिंबल बनता है, ऐसे व्यक्ति बहुत भाग्यशाली होते हैं। खास तौर पर ऐसा व्यक्ति अपने साथ वाले लोगों के लिए भी बहुत लकी होता है। ऐसा व्यक्ति जिनके साथ भी जुड़ता है, यानी जिनके साथ इनका रिलेशन बनता है, जिनके साथ इनकी मित्रता होती है, उनके लिए भी लकी माना जाता है। इनकी वजह से दूसरों की किस्मत यानी साथ रहने वाले लोगों की किस्मत भी चमक जाती है। अगर हम इनकी हार्ट लाइन की बात करें तो आप देख पाएँगे इनकी जो हार्ट लाइन है काफ़ी स्मूथ है। कुछ इस तरह की हार्ट लाइन आपको नजर आएगी और भाग्य रेखा के साथ से निकलने की वजह से आपको यहाँ पर एक वी टाइप का सिंबल बनता हुआ भी नजर आएगा। और अगर इस रेखा के अंत में किसी भी तरह से ऐसा वी टाइप का सिंबल बने तो इसे विष्णु चिन्ह कहा जाता है और हाथ में इस चिन्ह का होना काफी लकी माना जाता है। जिनके हाथ पर भी ऐसा चिन्ह बनता है, अगर ऐसा व्यक्ति ईमानदारी के रास्ते पर चलता हुआ जीवन में काम करता रहे तो बहुत अच्छी तरक्की पाने में जरूर कामयाब हो जाता है। लेकिन इसके बिल्कुल ऑपोजिट अगर ऐसा व्यक्ति जिसके हार्ट लाइन के अंत में फोर्क बन रहा हो, गलत रास्ते पर चलकर बेईमानी से, चीटिंग या फ्रॉड के जरिए, रिश्वत के जरिए, गलत तरीकों से धन कमाने की कोशिश करने लगे तो जीवन में समस्याएँ आती हैं। जीवन में काफ़ी सारे उतार चढ़ाव ऐसे व्यक्ति को फेस करने पड़ सकते हैं। ओवरऑल इनकी हार्ट की लाइन काफ़ी अच्छी है। यहाँ पर कुछ हल्की डाउनवर्ड ब्रांचेस होने से कुछ माइनर हेल्थ इश्यूज हो सकते हैं, लेकिन कोई भी मेजर प्रॉब्लम इनकी हार्ट लाइन के जरिए हमें नज़र नहीं आ रही। अगर हम माइंड लाइन की बात करें तो आप देख पाएँगे इनकी माइंड लाइन झुकी हुई है, नीचे की तरफ इस रेखा का आपको झुकाव होता हुआ नजर आएगा। और यह जो एरिया है नीचे का, इसको मून का एरिया यानी चंद्र पर्वत कहा जाता है। और अगर किसी की माइंड लाइन इस तरह से मून माउंट की तरफ झुकती है तो ऐसे व्यक्ति थोड़े ओवर थिंकर होते हैं, यानी बहुत ज़्यादा कल्पना करने वाले, डे ड्रीमर कहा जा सकता है। ऐसे व्यक्ति काफ़ी ज़्यादा सोचते हैं और अगर इस तरह की रेखा हाथ में मौजूद हो तो नेटिव अगर कोई क्रिएटिविटी वाला काम करने लगे, जैसे राइटिंग का काम है, लिखने का, डिजाइनिंग करने का, डेकोरेशन करने का, या कोई भी ऐसा काम जिसमें नेटिव की जो ओवर थिंकिंग है, ओवर इमेजिनेशन है, वो चैनलाइज हो जाए तो यह रेखा कोई भी नुकसान नहीं करती। अदरवाइज अगर ऐसा व्यक्ति कोई भी क्रिएटिव काम जीवन में नहीं करता तो इस तरह की झुकी हुई रेखा होने से नेटिव को थोड़ा तनाव और स्ट्रेस रहने की संभावनाएँ देखने को मिलती हैं। अदरवाइज इनकी मेमोरी काफ़ी अच्छी रहेगी, नेटिव की लॉजिकल पावर भी काफ़ी स्ट्रांग होती है।
इनके अंगूठे के ऊपर बहुत अच्छा एक आपको हल्का सा यव का चिन्ह बनता हुआ नजर आएगा। इस एरिया में अगर आप देखेंगे तो कुछ इस तरह से एक आंख जैसी आकृति बनती हुई आपको नजर आएगी। इस तरह के चिन्ह को अंगूठे पे बनने वाला यव का चिन्ह कहा जाता है। ऐसा यव का चिन्ह हाथ में होने से नेटिव की सिक्स सेंस काफी अच्छी होती है। ऐसे व्यक्ति को आने वाली घटनाओं का पूर्वाभास हो सकता है। कुछ भी अच्छा या बुरा खुद के साथ होने वाला हो, अपने किसी रिलेटिव या मित्र के साथ होने वाला हो, तो ऐसी चीजों का पूर्वाभास नेटिव को हो सकता है। अगर हम इनकी जीवन रेखा की बात करें तो आप देख पाएंगे इनके हाथ में जीवन रेखा काफी लंबी है और जीवन रेखा के अंत में हल्की रेखाओं से एक फिश जैसी आकृति भी बन रही है। जीवन रेखा का अच्छी लंबाई में होना, स्मूथ होना बहुत पॉजिटिव होता है। यहाँ से चलने वाली यह रेखा आपको अच्छी लेंथ में नजर आएगी। इस तरह की लंबी लाइफलाइन का होना इंडिकेट करता है कि नेटिव की एज लगभग 75 से लेकर 80 के बीच रहने की संभावनाएं रहेंगी। जीवन रेखा के अंत में आप देखेंगे यहाँ पर कुछ इस तरह की हल्की रेखाओं की मदद से एक फिश नुमा चिन्ह बनता हुआ, इस तरह का चिन्ह हाथ में बन जाए तो नेटिव को अपने जीवन में कई बार अचानक धन लाभ भी होते हैं। इस तरह का चिन्ह आकस्मिक धन का लाभ देता है। ऐसे व्यक्ति को शेयर मार्केट से, क्रिप्टो करेंसी से, mutual funds, multi multi level marketing या फिर कई बार ऐसे व्यक्ति को इंश्योरेंस या इनहेरिटेंस यानी पुश्तैनी जमीन जायदाद के जरिए भी धन की प्राप्ति होने के अच्छे योग बनते हैं। अगर हम बात करें इनकी जीवन रेखा के साथ साथ चलने वाली मंगल रेखा की, तो आप देख पाएंगे यह जो रेखा है मंगल की रेखा है। हाथ में मंगल रेखा यहाँ पर इनके हाथ में डबल हो रही है और इस तरह की मंगल की रेखाएं यहाँ पर मौजूद हों तो नेटिव अपने जीवन में अच्छी प्रॉपर्टी बना पाता है। ऐसा व्यक्ति अपनी मेहनत के बलबूते पर जीवन में रियल एस्टेट यानी संपत्ति बना पाने में भी कामयाब हो जाता है। अगर इनके शुक्र पर्वत की बात करें तो यह माउंट यहाँ पर उठा हुआ है। कुछ हल्की रेखाएं यहाँ पर मौजूद हैं जिसकी वजह से कुछ वरीज परिवार की तरफ से मिल सकती हैं, लेकिन इस माउंट का उठा हुआ होना और अच्छी आभा में होना इंडिकेट करता है कि नेटिव को अपने जीवन में हर तरह की सुख सुविधाएं जरूर मिलेंगी। अगर इनके चंद्र पर्वत की बात करें तो आप देख पाएंगे इनका जो चंद्र पर्वत का एरिया है काफी अच्छा और उभरा हुआ नजर आ रहा है। यहाँ से कुछ रेखाएं नीचे से ऊपर की तरफ भी चलती हुई, जिसकी वजह से लंबी दूरी की यात्राएं नेटिव के जीवन में रहती हैं। फॉरेन ट्रैवल करने के मौके भी नेटिव को जीवन में मिलते हैं। इस माउंट का अच्छा होना नेटिव की मेंटल स्टेबिलिटी को बेहतर करता है, लेकिन माइंड लाइन का नीचे की तरफ चंद्र पर्वत की तरफ झुककर आना कई बार नेटिव को तनाव जैसी समस्याएं भी साथ ही साथ देता है। तो दोस्तों ये कुछ एनालिसिस थे इनके हैंड के बारे में, और मेरी कोशिश यही रहती है कि सभी सवालों के जवाब एक ही वीडियो के थ्रू दे पाऊं, लेकिन फिर भी कोई ना कोई चिन्ह या सवाल रह जाता है तो इनसे रिक्वेस्ट है कि अगर इनका कोई क्वेश्चन पेंडिंग है तो मुझे व्हाट्सएप पर मैसेज करें। मेरा वीडियो वॉच करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।